हेलो स्टूडेंट, उत्कर्ष बुक की क्लास फोर्थ की चैप्टर सेकंड, नौकरी की शर्त। आप जानते ही हैं किसी का उपहास करना कभी स्वयं पर भी भारी पड़ सकता है। किसी की शरीर की कमजोरी या बेढबपन का मजाक बनाना अपराध है। हमें वह व्यवहार दूसरों के प्रति कभी नहीं करना चाहिए जो स्वयं के साथ किया जाना पसंद ना हो। कई बार कोई दोष भी गुण बन सकता है। नौकरी की तलाश में निकले युवक को एक भिखारी ने खूब शर्मिंदा किया। फिर हुआ यह कि जिसे वह अपना शारीरिक दोष समझता था, वही दोष नौकरी पाने में उसका मददगार बन गया। तो कुछ ऐसे है इसका चैप्टर में कहानी हिंदी की। उन दिनों मेरे पास कोई काम नहीं था, भूखों मरने की स्थिति थी। मुझे एक नौकरी की तलाश थी, मगर नौकरी मिल नहीं रही थी। इसमें लेखक एक कहानी बता रहा है, उसमें एक जिसे नौकरी की तलाश है उसके बारे में बात कर रहा है। तो वो कह रहा है, मैं ज़ोर शोर से स्वयं भी नौकरी की तलाश कर रहा था और अपने दोस्तों से भी कह रखा था कि अगर उनकी नज़र में मेरे योग्य कोई नौकरी हो तो बताएँ। इन्हीं बेकारी के दिनों की बात है। मैं अपने एक मित्र से मिलने उसके घर गया। उसका घर मेरे था, मगर इधर मेरी जेब खाली थी। मतलब उसकी जेब में कोई भी पैसे नहीं थे, क्योंकि वो कोई काम कर नहीं रहा था। सो मैं पैदल ही गया। वहाँ तक पहुँचते पहुँचते थक गया, इसलिए उसके घर में घुसते ही सीढ़ियों पर सुस्ताने के लिए बैठ गया, क्योंकि वो पैदल चल के थक चुका था। तभी वहाँ एक भिखारी आ पहुँचा। उसे समझ उसने समझा मैं उसी मकान में रहता हूँ। भिखारी बोला, बाबूजी एक कटोरा आटा दे दो। मैंने उसे झिटकते हुए कहा, घर में आटा नहीं है। भिखारी बोला, तो कोई फटा पुराना कपड़ा ही दे दो। मैंने फिर उसे झिड़का, कोई कपड़ा भी नहीं है। उसने उसको कपड़े के लिए मना कर दिया कि नहीं है मेरे पास कोई कपड़ा भी नहीं है, आटा भी नहीं है। मैंने सोचा अब वह टरक जाएगा, यानी कि चला जाएगा वो भिखारी, पर नहीं, वह वहीं अड़ा रहा और बोला, तो बाबू एक दस पैसे का सिक्का ही दे दो। मुझे उस पर गुस्सा आ गया, टालता ही नहीं अड़ियल, मैंने उसे डांटते हुए कहा।
दस पैसे भी तो नहीं हैं। उसने कहा, मेरे पास तो दस पैसे भी नहीं हैं। मैंने अपनी तरफ से सच ही कहा था, पर वह तब भी वहाँ से नहीं निकला, निकल नहीं गया, मतलब वो गया ही नहीं, वहाँ पे खड़ा रहा। उसने मना किया मेरे पास पैसे भी नहीं हैं, तब भी वो भिखारी वहीं पे खड़ा रहा। मैंने उसे घूर कर देखा, आंखें मिलाते ही वह बोला, बाबू जब घर में आटा नहीं है, कपड़े लत्ते नहीं हैं और आपकी जेब में दस पैसे तक नहीं है, फिर यहाँ बैठे बैठे क्यों समय बर्बाद कर रहे हो? आओ मेरे साथ, शाम तक दस बीस रुपए तो कमा ही लोगे। भिखारी की बात सुनकर मैं उलझन में पड़ गया। मन ही मन सोचा, सलाह तो सही दे रहा है, जब तक नौकरी नहीं मिलती क्यों ना। अभी मैं भिखारी के प्रस्ताव पर ठीक से विचार कर भी नहीं पाया था कि मेरा मित्र अपने घर में से बाहर निकल आया। उसका फ्रेंड उसके उसी घर से जिसके घर वो आया था वहाँ से निकल के आ, आ गया अपने दोस्त के पास। उसने भिखारी को डांट कर भगाया और मुझे भीतर ले आया। मित्र की इस हरकत पर मुझे गुस्सा आ गया। मैंने सोचा, नौकरी मुझे मिल नहीं रही, यह मुझे नौकरी दिलवाने में कोई मदद दे नहीं रहा। जो एक मददगार मिला उसे इसने भगा दिया। जैसे अब मेरी रोटी पानी का इंतज़ाम यही करने वाला है। वो भिखारी उसे बोल रहा था कि तुम मेरे साथ ही क्यों ना शाम तक कुछ रुपए कमा लोगे, लेकिन उसका जो दोस्त ने उस भिखारी को भगा दिया था तो उसको ये बात अच्छी नहीं लगी थी अपने दोस्त की। उसे लगा कि वो उसकी हेल्प कर रहा था और उसके दोस्त ने उस भिखारी को भी भगा दिया। अब वो क्या करेगा? मैं उसके बारे में अभी और ना जाने क्या क्या सोचता कि उसने मेरे आगे एक अखबार रखते हुए कहा, देखो, यह देखो, तुम्हारे लायक एक नौकरी है। यह सुनते ही मेरी खुशी का ठिकाना ना रहा। अखबार में लिखा था, एक नवयुवक की ज़रूरत, कोई मतलब काम कोई ख़ास नहीं लिखा नहीं था उसमें, तो काम कोई ख़ास नहीं लिया जाएगा, वेतन अच्छा दिया जाएगा, नौकरी पाने की एक शर्त है, नौकर कभी हंसेगा नहीं, जिस दिन हंसेगा नौकरी से निकाल दिया जाएगा। इस शर्त के साथ नौकरी करने के को तैयार नवयुवक यहाँ दिए गए पते पर आकर मिले। मित्र ने सलाह दी, शर्त है तो अजीब, पर तुम तो यूँ भी नहीं हंसते, जब हंसते हो तो लगता है रो रहे हो। अगर तुम कभी हंस भी दिए तो कोई यकीन ही नहीं करेगा कि तुम हंस रहे हो, इसलिए तुम ज़रूर इस नौकरी, ये नौकरी कर सकते हो। मित्र की सलाह और अखबार देखकर मैं अपने घर लौट आया। आते ही अलमारी में दर्पण निकाला, उसे सामने रखा और देख, देर तक हंस हंसकर यह देखता परखता रहा कि जो उसका जो दोस्त था कि मित्र सच कह रहा है या झूठ। बहुत समय तक वह परीक्षण करने के बाद मैंने पाया कि मित्र ने रत्ती भर भी झूठ नहीं बोल रहा था। उसे पता चला कि हाँ, उसका दोस्त सच ही कह रहा था। अगले दिन मैं उस पते पर जा पहुँचा। घंटी बजाकर किसी के आने की प्रतीक्षा की। जैसे ही दरवाज़ा खुला, मेरी आँखें खुली की खुली रह गईं। मैं यह देखने समझने की कोशिश करता रहा कि आखिर मेरे सामने जो खड़ा है वह आदमी है या भूसे का एक बोरा। उसमें से आवाज़ आने पर मैं समझ गया यह आदमी ही है, पर ज़रा अलग किस्म का है। जैसे ही मैंने उसे बताया कि मैं नौकरी पाने के लिए आया हूँ, उसके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। वह बोला, तो भीतर आइए ना। मैंने भीतर जाना चाहा पर जा ना सका। जब कई मिनट तक मैं भीतर नहीं गया तो फिर उस उन्होंने कहा, आइए ना। मैंने अपनी परेशानी बताई। उस, उसके दोस्त ने कहा, आप हटे तो मैं भीतर जाऊँ, तभी तो भीतर घुसने लायक जगह नज़र नहीं आ रही। उन्होंने कहा, अभी तो जगह ही नहीं है, मैं अंदर कैसे आऊँ। इतना कहते ही मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। मतलब उसका दोस्त हंसने लगा। जैसे ही उन्होंने मेरी तरफ देखा, मुझे खटका हुआ, अब तो नौकरी नहीं मिलेगी। पर तभी वह एक तरफ हटते हुए बोला, तो रो क्यों रहे हो? मुझे समझते देर नहीं लगी कि मेरी हँसी को ही वह रोना समझ रहे हैं। मैंने बात बताई, असल में कई दिनों से मैं बेकार हूँ, इसलिए रोना आ गया। खैर, हम भीतर पहुँचे और मुझे नौकरी मिल गई। उन्होंने मुझे बताया कि तुम्हें हमारे साथ दुकान तक चलना होगा, छोटे मोटे काम करने होंगे, शाम को वापस हमारे घर आना होगा। जब हम घर में घुस जाएँगे तो तुम्हारी छुट्टी हो जाएगी, जाया करेगी। कभी कभी हमारे साथ फिल्म देखने भी जाना होगा। बस इतनी आसान नौकरी पाकर मेरी खुशी का ठिकाना ना रहा। कल तक मैं जिसे अपना शारीरिक दोष मानता था, आज वह औरों की नज़र में मेरे लिए गुण में बदल चुका था।
इस पाठ से हमने जाना, हमें किसी का मजाक नहीं बनाना चाहिए। किसी के शरीर की बनावट पर हंसना नहीं चाहिए। इससे उसकी भावनाएँ आहत हो सकती हैं। किसी प्रकार, किसी के प्रति कोई प्रतिक्रिया देने से पहले यह सोच लेना चाहिए कि ठीक वैसा ही हमारे साथ होता तो हमें कैसा मालूम होता। धन्यवाद।